एक और वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत है और आज के वीडियो में हम जानने वाले हैं सीआरपी के Inflammation क्या होते हैं, यानी कि कौन-कौन से ऐसे बीमारी हैं जिसके Inflammation की वजह से आपका जो सीआरपी लेवल होता है वह बढ़ जाता है। तो उसके पहले अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर सब्सक्राइब कर लेना, साथ साथ बेल आइकन को प्रेस कर देना। सबसे पहले हम जान लेते हैं कि Inflammation क्या होता है। Inflammation जो होता है यह हमारे शरीर का एक डिफेंस मैकेनिज्म होता है जो कि हमारे शरीर को बाहर से आए हुए जो हार्मफुल सब्सटेंस होते हैं जैसे कि बैक्टीरिया, वायरस या इन्फेक्शन, ये उनसे हमारे शरीर को बचाता है। यानी ये पहले उनसे फाइट करता है और फाइट करने के बाद पूरी कोशिश करता है कि वो बैक्टीरिया, वायरस या जो भी इन्फेक्शन है हमारे शरीर के अंदर ना आए। लेकिन अगर ये हमारे शरीर के अंदर अगर आ जाते हैं तो आने की वजह से Inflammation होता है और जिससे जो सीआरपी का जो लेवल होता है वो हाई हो जाता है। तो ऐसे कौन-कौन से सीआरपी के Inflammation है जिसमें सीआरपी का जो रेंज होता है वह बढ़ जाता है, इस वीडियो के अंदर हम लोग जानने वाले हैं। तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके एक लाइक जरूर कर देना अगर वीडियो अभी तक देखो तो। वीडियो का भी स्टार्टिंग है, अब स्टार्ट करते हैं वीडियो को। तो सबसे पहले आप देखोगे कार्डियक वैस्कुलर डिसीज। अगर किसी व्यक्ति को कार्डियक वैस्कुलर अगर डिसीज अगर किसी व्यक्ति को अगर हुआ है तो उसमें जो सीआरपी होता है उसका Inflammation होता है, वो सीआरपी बढ़ जाता है। अगर ब्रेस्ट कैंसर किसी व्यक्ति को अगर हुआ है, अगर ब्रेस्ट कैंसर हुआ है तो उसमें भी सीआरपी का जो लेवल होता है वो Inflammation की वजह से बढ़ जाता है। तीसरा आप देखोगे अगर लंग्स कैंसर हुआ है तो इसमें भी सेम कंडीशन होती है। अगर किसी व्यक्ति को arthritis अगर हुआ है, arthritis या joint pain, joint pain अगर हो रहा है तो ऐसे कंडीशन में भी जो सीआरपी लेवल होता है उसके Inflammation को ऐसा रेंज उसका बढ़ जाता है। अगर एलर्जी किसी को अगर हुआ है तो एलर्जी में भी आप देखोगे कि उसका जो रेंजेस होता है वो बढ़ जाता है। अगर आई डिसीज अगर किसी को हुआ है, आई डिसीज, तो उसमें भी आप देखोगे जो उसके, अ, सीआरपी होता है उसका Inflammation होता है और उसका रेंज बढ़ जाता है। आई डिसऑर्डर कैसे देखोगे, आई आंख में अगर कहीं पे पीलापन पड़ रहा है या और भी धुंधलापन दिखाई दे रहा है तो उस कंडीशन में हो सकता है। अगर अस्थमा का अगर कोई पेशेंट है, अस्थमा, तो उसमें भी सीआरपी का जो लेवल होता है वो हाई होता है Inflammation की वजह से। अगर डायबिटिक का कोई पेशेंट है, अगर डायबिटिक का कोई पेशेंट है तो उसमें भी आप देखोगे जो सीआरपी का लेवल होता है वो Inflammation की वजह से बढ़ जाता है। तो ये सारी चीज़ें Inflammation होता है। अगर कोलाइटिस डिसीज आप देखो, कोलाइटिस डिसीज क्या होता है, इसमें जो आपको नम्स होता है वो चिपकने लगते हैं, यानी कि नसें चिपकने लगती है। तो कोलाइटिस डिसीज में भी ये चीज़ें होती है, इन्फेक्शन में होता है। और अगर आपको कहीं पे अगर इंजरी अगर हुआ है, एक्सीडेंट अगर हुआ है, तो ऐसे में देखोगे सीआरपी का Inflammation होता है, जिसकी वजह से सीआरपी का जो रेंज होता है वो बढ़ जाता है। तो उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आया होगा कि सीआरपी का Inflammation क्या-क्या होता है या Inflammation क्या होता है, Inflammation से हम क्या समझते हैं। आपको ये जो Inflammation जो वर्ड होगा इसके बारे में क्लियरिटी जरूर मिल गया होगा। तो उम्मीद करता हूँ समझ में आया होगा, तो एक लाइक जरूर कर देना और दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर कर देना।